हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं फिजिक्स की इलेवेंथ यूनिट इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। इससे पहले जो यूनिट हमने कवर की थी वो थी करंट इलेक्ट्रिसिटी, जिसमें हमने पढ़ा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे जनरेट होता है करंट के पास होने से। और इसमें हमने स्टडी करनी है कि किसी भी मटेरियल में अगर करंट पास करवाया जा रहा है तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड कैसे जनरेट होगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म फिजिक्स में वो ब्रांच है जो स्टडी करती है production of magnetic field when current passed through a conductor. यानी कि अगर किसी भी कंडक्टर में अगर करंट पास करोगे तो उसमें जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है उसकी स्टडी फिजिक्स में कौन सी ब्रांच करती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। मैग्नेटाइजेशन फर्स्ट टॉपिक है इसका। तो इसकी डेफिनेशन क्या है, capability of material up to which it can be magnetized when placed in a magnetic field. यानी कि अगर दो मैग्नेट्स ले ली, उन दोनों के बीच में अगर किसी सब्सटेंस या कंडक्टर को रखोगे तो वो कितना मैग्नेटाइज हो रहा है, उस चीज को क्या बोलेंगे, मैग्नेटाइजेशन। इसको डिनोट हम करते हैं आई से। इसका फॉर्मूला क्या है, I equal to M by V, यानी कि magnetic moment per unit volume. Magnetic moment क्या होती है कि कोई भी मटेरियल है उसका एरिया ले लिया, उसमें से कितना करंट पास हो रहा है, यानी कि M is equal to current into area, I into A. उसके बाद आता है मैग्नेटिक इंटेंसिटी। मैग्नेटिक इंटेंसिटी का मतलब क्या हुआ कि जो मैग्नेट्स हमने रखी हैं दोनों साइड मटेरियल के, उन दोनों की कैपेबिलिटी कितनी है बिना करंट पास करवाए उस मटेरियल को मैग्नेटाइज करने की। ध्यान रखना, इसमें करंट पास नहीं करवाया जाता, इसमें सिर्फ मैग्नेट्स रखी जाती हैं। उन मैग्नेट की वजह से कितना वो मैग्नेटाइज हो सकता है उसको क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक इंटेंसिटी। मैग्नेटिक परमेबिलिटी का मतलब क्या है कि कोई भी सब्सटेंस अगर मैग्नेट्स के बीच में रखा हुआ है, वो कितना मैग्न-, कितनी मैग्नेटिक ऑफ लाइंस उसमें से पास हो रही हैं, उस चीज को क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक परमेबिलिटी। इसको हम डिनोट करते हैं म्यू से, ठीक है। उसके बाद आता है अगला topic magnetic susceptibility. Magnetic susceptibility इसको बोलते हैं जाई ई। जाई ई तो हमने यूज किया था इलेक्ट्रिक फील्ड की, और यहाँ पे करेंगे जाई एम, यहाँ पे करेंगे जाई एम। तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन क्या है, determines how easily a material can be magnetize. यानी कि अगर किसी भी मटेरियल में से electric magnetic line of force pass करवा रहे हो तो वो कितना जल्दी मैग्नेटाइज हो रहा है और कितना लेट हो रहा है, तो वो चीज हम किसमें मेजर कर सकते हैं, मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। तो जाई एम, इसका फॉर्मूला क्या हो गया, आई बाय एच, यानी कि मैग्नेटाइजेशन जो यहाँ पे I denote किया था, मैग्नेटाइजेशन डिवाइड में मैग्नेटिक इंटेंसिटी। ठीक है, इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो ससेप्टिबिलिटी निकलती है। Types of magnetic material, magnetic material जो होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं? जो फर्स्ट है वो क्या है? डायामैग्नेटिक मटेरियल। डायामैग्नेटिक मटेरियल्स वो मैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं जिनको अगर मैग्नेटिक फील्ड में रख भी दिया जाए तो जल्दी से वो मैग्नेटाइज नहीं होते, होते भी हैं तो मैग्नेटिक वीकली मैग्नेटाइज होंगे। मान लिया मैग्नेटिक फील्ड हटा दिया तो सिर्फ एक दो सेकंड तक मैग्नेटिक फील्ड रहेगा और फिर रिमूव हो जाएँगे। ऐसे मैग्नेटिक मटेरियल्स डायमैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं। तो इसमें जो एग्जाम्पल है वो कौन से हैं? गोल्ड और वाटर और ग्रेफाइट। अब इसमें क्या होता है कि मैग्नेटिक जो मटेरियल, मान लिया कोई मैग्नेटिक मटेरियल है, इसमें डाइपोल मूवमेंट्स होती हैं कि रैंडमली प्लेस्ड होंगी, वो कैसे भी हो सकती है डायरेक्शन उनकी, तो रैंडमली प्लेस्ड बनाने हैं। अगर इसमें से मैग्नेटिक फील्ड पास करवा दिया इस मटेरियल में से तो भी ये सेम के सेम रहेंगे, इन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। और बाई चांस इफेक्ट पड़ता भी है तो बिल्कुल एक दो उसके डायरेक्शन में जाएँगे, बाकी के सारे के सारे सेम रहेंगे। और इसमें जो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी होती है वो कितनी होती है? लेस देन वन। और जो मैग्नेटिक परमिएबिलिटी होती है वो भी होती है लेस देन वन। मैग्नेटिक पर उसके बाद आते हैं पैरामैग्नेटिक मटेरियल। पैरामैग्नेटिक मटेरियल मैग्नेटाइज तो होते हैं लेकिन फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से कम, तो वीकली मैग्नेटाइज्ड होंगे जब भी मैग्नेटिक फील्ड में रखे जाएँगे। इसमें जो म्यू की वैल्यू होती है वो ग्रेटर देन वन होती है और जाई की वैल्यू भी ग्रेटर देन वन। जैसे ही मान लिया कोई मैग्नेटिक मटेरियल ले लिया, इसके अंदर डाइपोल प्लेस्ड है रैंडमली, इसमें से मैग्नेटिक फील्ड पास करवाया तो मैक्सिमम तो हो जाएँगे, एक तो उस डायरेक्शन में नहीं होंगे, तो इसलिए क्या होगा, वीकली मैग्नेटाइज्ड। उसके बाद आते हैं फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स कौन से होंगे? स्ट्रोंगली मैग्नेटाइज जो होते हैं मटेरियल्स मैग्नेटिक फील्ड में रखने के बाद वो होते हैं फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, जैसे कि आयरन, कॉपर, ये सारे के सारे जो मेटल्स होते हैं वो फेरोमैग्नेटिक्स में आते हैं। तो इसमें क्या होता है, इसकी थ्योरी में जब लिखोगे इसकी एक्सप्लेनेशन, इसमें क्या होते हैं कि जो मटेरियल होता है उसमें अलग-अलग बाउंड्रीज बनी होती है, यानी कि जो एक तरह की जिनकी मूवमेंट है वो एक डोमेन में होंगे और जो सेकंड वाले हैं वो सेकंड में होंगे। जो ये बाउंड्रीज हैं इनको क्या बोला जाता है, डोमेन्स। इन डोमेन्स में क्या होता है, जब भी मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करोगे तो सारे के सारे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में अलाइन हो जाते हैं। ये देखो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, तो सारे के सारे जो मैग्नेटिक मूवमेंट्स हैं वो सारे के सारे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में। यहाँ पे म्यू की value greater greater than one, xi की वैल्यू ग्रेटर ग्रेटर देन वन। ठीक है, तो ये होगी फेरोमैग्नेटिक की पहले डेफिनेशन लिखनी है, उसके बाद डायग्राम को एक्सप्लेन करना। अगर चार नंबर में वह आता है, वरना इतना काफी है।
नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स। इनकी जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स है उनकी प्रॉपर्टीज और उनकी डायरेक्शन क्या होती है। तो इसमें डायरेक्शन है मैग्नेट, मान लीजिए ये कोई मैग्नेट है जिसका नॉर्थ पोल हो गया और साउथ पोल हो गया, तो अब जो मैग्नेट है उसके अंदर जो डायरेक्शन होगी वो होगी साउथ से नॉर्थ, इनसाइड मैग्नेट। और जो आउटसाइड में है, आउटसाइड में कहाँ से कहाँ होगी, नॉर्थ से साउथ। आउटसाइड में क्या होगी, नॉर्थ से साउथ। तो डायरेक्शन दो नंबर में पूछी जा सकती है। प्रॉपर्टीज क्या होंगी कि मैग्नेटिक जो मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं कर सकते, कि मान लिया कि मैग्नेट को अगर बीच सेंटर में से काट भी दिया जाए तो अलग-अलग नॉर्थ साउथ पोल्स बन जाएँगे, तो मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करते। क्लोज्ड लूप बना रहे हैं तो क्लोज्ड लूप एग्जिस्ट करेंगी। दो मैग्नेटिक फील्ड लाइन एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगी। तो ये तीन चार प्रॉपर्टी हैं, दो नंबर का क्वेश्चन बनता है, याद कर लेना। उसके बाद है मैग्नेटिक फ्लक्स। मैग्नेटिक फ्लक्स जैसे इलेक्ट्रिक फ्लक्स किया था वैसे ही है कि कोई भी मटेरियल ले लिया, उसके अंदर से इस सरफेस एरिया में से कितनी magnetic line of force cross कर रही है, उस चीज को क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक फ्लक्स। फ्लक्स को कैसे शो करते हैं, ये मैग्नेटिक फ्लक्स है तो फाई एम क्या होगा, B dot S. Electric field में क्या किया था, ए डॉट एस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी डॉट एस। और जब भी डॉट डॉट प्रोडक्ट को हटाते हैं तो क्या आता है हमारा कोस थीटा, तो यहाँ से क्या आ गया, B S cos theta. Next topic हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में क्या होगा कि एक में एक मैग्नेट तो मेरी ये है और सेकंड मैग्नेट ये है, एक तो करंट से मतलब बैटरी से अटैच है, तो इसमें से क्या होगा, करंट फ्लो होगा। करंट फ्लो होगा तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा और यहाँ पे कोई करंट नहीं है, तो इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड होगा, चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड, उसकी वजह से इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा उसको क्या बोलते हैं, electromagnetic induction. When there is an changing magnetic flux in a material, इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज हो रहा है करंट की वजह से, then some E M F या फिर मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होता है नियर बाय कंडक्टर, इस नियर बाय कंडक्टर में जो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होगा उसमें वो बोलते हैं। उसके बाद इसी किसमें यूज होता है, इलेक्ट्रिक मोटर्स में, जो भी घरों वगैरह में यूज होती है।